ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज 14 मार्च 2024 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे तुम्हें पढ़ाई कभी मिस नहीं करनी है पढ़ाई से ही स्कॉलर्शिप मिलती है इसलिए बाब द्वारा जो 49 मिलती है उसे ग्रहन करो मीठे बच्चे तुम्हें पढ़ाई कभी मिस नहीं करनी है पढ़ाई से ही स्कॉलर्शिप मिलती है इसलिए बाब द्वारा जो 49 मिलती है उसे ग्रहन करो प्रश्ण लायक ब्रामण किसे कहेंगे उसकी निशानी सुनाओ उत्तर पहला लायक ब्रामण वै जिसके मुख पर बाबा का गीत ग्यान कंट हो दूसरा जो बहुतों को आप समान बनाता रहे तीसरा बहुतों को ग्यान धन का दान पुन्य करे चौथा है कभी आपस में एक दो के मतभेद में न आए पांचवा किसी भी देहधारी में बुद्धी लटकी हुई न हूँ छटवा ब्रामण अर्थात जिसमें कोई भूत न हूँ जो दे अहंकार को छोड़ देही अभिमानी रहने का पुरशार्थ करे ओम शांती बाप ने अपना और स्रष्टी चक्र का परचे तो दिया है ये तो बच्चों की बुद्धी में बैठ गया है कि स्रष्टी चक्र हूबहू रिपीट होता है जैसे नाटक बनाते हैं, मोडल्स बनाते हैं, फिर वर रिपीट होते हैं तुम बच्चों की बुद्धी में ये चक्र चलना चाहिए तुम्हारा नाम भी है स्वदर्शन चक्रधारी तो बुद्धी में फिरना चाहिए बाप द्वारा जो नौलिज मिलती है वो ग्रहन करनी चाहिए ऐसी ग्रहन हो जाए जो पिछाडी में बाप और रचना के आदी मद्य अंत की याद रहे बच्चों को बहुत अच्छी रिती पुरशार्थ करना है ये है एजुकेशन बच्चे जानते हैं ये एजुकेशन सिवाय तुम ब्रामनों के कोई भी नहीं जानते वर्णों का फर्क तो है ना मनुष्य समझते हैं हम सब मिलकर एक हो जाएं अब इतनी सारी दुनिया एक तो हो नहीं सकती यहां सारे विश्व में एक राज एक धर्म एक भाशा चाहिए वो तो सत्यूग में था विश्व की बादशाही थी जिसके मालक ये लक्षमी नारायन थे तुमको ये बताना है कि विश्व में शानती का राज ये है सिर्फ भारत की ही बात है जब इन्हों का राज होता है तो सारे विश्व में शानती हो जाती है ये सिवाय तुम्हारे और कोई जानते नहीं सब है भक्त फर्क भी तुम देखते हो भक्ती अलग है ग्यान अलग है ऐसे नहीं भक्ती ना करने से कोई भूत प्रेत खा जाएंगे नहीं तुम तो बाप के बने हो तुम्हारे में जो भूत है वस सब निकल जाने है पहले नंबर में भूत है दे अहिंकार इनको निकालने लिए ही बाप देही अभिमानी बनाते रहते हैं बाप को याद करने से कोई भी भूत सामने आएगा नहीं 21 जन्मों के लिए कोई भूत आता नहीं ये पाँच भूत हैं रावन संप्रदाय के रावन राज कहते हैं राम राज अलग है रावन राज में भृष्टा चारी और राम राज में स्रिष्टा चारी होते हैं इसका फर्क भी तुम्हारे सिवाए कोई को पता नहीं है तुम्हारे में भी जो समझू होश्यार हैं वो अच्छी रीती समझ सकते हैं क्योंकि माया बिल्ली कम नहीं है कभी-कभी पढ़ाई छोड़ देते हैं सेंटर पर नहीं जाते हैं दैवी गुण धारन नहीं करते चक्ष्मी नारायन एम उबजेक्ट है तुमको ऐसा पनना है ऐसे डैवी गुण धारन करने हैं यथा राजा रानी तथा प्रजा सब में डैवी गुण होते हैं वहां आसुरी गुण होते नहीं असुर होते नहीं तुम ब्रह्मा कुमार कुमारियों के सिवाय और कोई नहीं जो इन बातों को समझे तुमको शुद्ध एहंकार है तुम आस्तिक बने हो क्योंकि मीठे मीठे रोहानी बाप के बने हो ये भी जानते हो कोई भी देहधारी कभी राजियों का ग्यान वा याद की यात्रा सिखला नहीं सकते एक बाप ही सिखलाते हैं तुम सीख कर फिर औरों को सिखलाते हो तुम से पूछेंगे तुमको ये किसने सिखाया तुम्हारा गुरू कौन है क्योंकि टीचर तो आध्यात्मिक बातें नहीं सिखलाते ये तो गुरू ही सिखलाते हैं ये बच्चे जानते हैं हमारा गुरू नहीं हमारा है सत्गुरू उनको सुप्रीम भी कहा जाता है ड्रामा अनुसार सत्गुरू खुद आकर परचे देते हैं और जो कुछ सुनाते हैं, वह सब सत्य ही समझाते हैं। और सच खंड में ले जाते हैं। सत एक ही है, बाकी कोई देहधारी को याद करना है, झूट। यहां तो तुम्हें एक बाप कोई याद करना है। जैसे सब आत्माएं जोती बिंदु हैं तो बाप भी जोती बिंदु है। बाकी हर आत्मा के संसकार कर्म अपने अपने हैं। एक जैसे संसकार हो नहीं सकते। अगर एक जैसे संसकार हो फिर तो फीचर्स भी एक जैसे हो। कभी भी एक जैसे फीचर्स नहीं हो सकते थोड़ा फर्क जरूर होता है ये नाटक तो एक ही है स्रश्टी भी एक ही है अनेक नहीं ये गपोडे लगाते ही की उपर नीचे दुनिया है उपर तारों में दुनिया है बाबा कहते हैं ये किसने बताया है तो नाम लेते हैं शास्त्रों का शास्त्र तो जरूर कोई मनुष्ण लिखे होंगे तुम जानते हो ये तो बना बनाया खेल है सेकेंड बाई सेकेंड जो सारी दुनिया का पार्ट बजता है ये भी ड्रामा का बना बनाया खेल है तुम बच्चों की बुद्धी में आ गया यह चक्र कैसे फिरता है सभी मनुष्य से मात्र जो हैं वे कैसे पाट बजाते हैं बाबा ने बताया है सत्यूग में सिर्फ तुम्हारा ही पाट होता है नमबर वार आते हो पाट बजाने बाबा कितना अच्छी रीती समझाते हैं तुम बच्चों को फिर औरों को समझाना पड़ता है बड़े-बड़े सेंटर्स खुलते रहेंगे तो बड़े-बड़े आदमी वहां आएंगे गरीब भी आएंगे अक्सर करके गरीबों की बुद्धी में जट बैटता है बड़े-बड़े आदमी भल आते हैं परन्तु काम पड़ गया तो कहेंगे फुरसत नहीं प्रतिग्या करते हैं हम अच्छी रीती पड़ेंगे फिर अगर नहीं पड़ते तो धक्काख लग जाता है माया और ही अपने तरफ खींच लेती है बहुत बच्चे हैं जो पड़ना बंद कर देते हैं पड़ाई में मिस रहे तो जरूर फेल हो पड़ेंगे इसकूल में जो अच्छे अच्छे बच्चे होते हैं वो कभी शादियों पर इधर उधर जाने की छुट्टी नहीं लेते हैं बुद्धी में रहता है हम अच्छी रीती पड़कर स्कॉलर्शिप लेंगे इसलिए पड़ते हैं मिस करने का खयाल नहीं करते उनों को पड़ाई के सिवाय कुछ भी मीठा नहीं लगता समझते हैं मुफ्त समय वेस्ट होगा यहां एक ही टीचर पड़ाने वाला है तो कभी पड़ाई मिस नहीं करनी चाहिए इसमें भी नंबर बार पुर्शार्थ अनुसार हैं देखते हैं पड़ने वाले अच्छे हैं तो पड़ाने वाले की भी दिल लगती है तीचर का नाम बाला होता है ग्रेड बढ़ती है उँच पड़ मिलता है यहां भी बच्चे जो जितना पड़ते हैं उतना उँच पड़ पाते हैं एक ही क्लास में कोई पड़कर उँच पड़ पाते हैं कोई कम सब की कमाई एक जैसी नहीं होती बुद्धी पर मदार है वो तो मनुष्य मनुष्य को पढ़ाते हैं तुम जानते हो बेहद का बाप हमको पढ़ाते हैं तो अच्छी तरह पढ़ना चाहिए गफलत नहीं करनी चाहिए पढ़ाई को छोड़ना नहीं चाहिए एक दो के स्रीमत के लिए कोई कुछ भी कहे, तुमको तो निष्चे है, बाप हमको पढ़ाते हैं, फिर वह पढ़ाई छोड़नी नहीं चाहिए. बच्चे नमबर वार हैं, बाप तो अवल नमबर है, इस पढ़ाई को छोड़ और कहां जाएंगे? और कहां से ये पढ़ाई मिलना सके शिवबाबा से पढ़ना है सौधा भी शिवबाबा से करना है कोई उल्टी सुल्टी बातें सुना कर औरों का मुख मोड देते हैं ये बैंक शिवबाबा की है समझो कोई बाहर में सत्संग शुरू करते कहते हैं हमें श्रिव बाबा की बैंक में जमा करना है कैसे करेंगे बच्चे जो आते हैं श्रिव बाबा की भंडारी में डालते हैं एक पैसा भी देते हैं तो सोगुना होकर मिलता है श्रिव बाबा कहते हैं तुमको इनके बदले महल मिल जाएंगे ये सारी पुरानी दुनिया खत्म होने वाली है धनवान अच्छे अच्छे कुटुम्ब से आप बहुत आते हैं ऐसे कोई नहीं कहते कि हमारी शिवावा के भंडारें से परवरिश नहीं होती है सब की पालना हो रही है कोई गरीब हैं, कोई साहुकार हैं साहुकार से गरीब पलते हैं, इसमें डरने की बात नहीं बहुत चाते हैं हम बाबा के बन जाएं, परंतु लायक भी हूँ तंदुरुष्ट भी चाहिए, ज्यान भी दे सकें गवर्मेंट भी बहुत चांच कर लेती है यहां भी सब कुछ देखा जाता है, सर्विस कर सकते हैं नंबर वार्तो हैं, सब अपना अपना पुरशार्त कर रहे हैं कोई अच्छा पुरशार्त करते करते, फिर अपसेंट हो जाते हैं कारणे अकारणे आना छोड़ देते हैं फिर तंदुरुस्ती भी ऐसी हो जाती है एवर तंदुरुस्त बनाने के लिए ये सब सिखाया जाता है जिनको शौक है समझते हैं याद से ही हमारे पाप करते हैं वो अच्छी रीती पुरशार्त करते हैं कोई तो लाचार टाइम पास कर रहे हैं अपनी अपनी जाच करनी है बाप समझाते हैं गफलत करेंगे तो वह पता पढ़ जाएगा ये किसको पढ़ा नहीं सकते बाबा कहते हैं साथ रोज में तुमको लायक ब्रामण ब्रामणी बन जाना है सिर्फ नाम का ब्रामण ब्रामणी नहीं चाहिए ब्रामण ब्रामणी वह जिनके मुक में बाबा का गीत ग्यान कंठो ब्रामणों में भी नंबर वार तो होते ही हैं यहां भी ऐसे ही हैं पढ़ाई पर अटेंशन नहीं तो क्या जाकर बनेंगे हर एक को अपना पुरशार्थ करना है सर्विस का सबूत देना चाहिए तब समझ में आएगा कि यह ऐसा पद पाएगा फिर वै कल्प कल्पांतर के लिए हो जाएगा पढ़ते पढ़ाते नहीं हैं तो अंदर में समझना चाहिए कि मैं पूरा पढ़ा नहीं हूँ तब पढ़ा नहीं सकता बाबा कहते हैं पढ़ाने लायक क्यों नहीं बनते हो कहां तक ब्रामणी को भेजेंगे आप समान नहीं बनाया है जहां अच्छी रिती पढ़ते हैं उनको मदद देनी चाहिए बहतों का आपस में मतभेद रहता है कोई फिर एक दो में लटक कर पढ़ाई छोड़ देते हैं जो करेगा सो पाएगा एक दो की बातों में आकर तुम पढ़ाई क्यों छोड़ देते हो ये भी ड्रामा तकदीर में नहीं है दिन प्रति दिन पढ़ाई जोर होती जाती है सेंटर खुलते रहते हैं ये शिवाबा का खरचा नहीं है सारा ही बच्चों का खरचा है ये दान सबसे अच्छा है उस दान से अलपकाल का सुख मिलता है इनसे 21 जन्मों की प्रालब्द मिलती है तुम जानते हो हम यहां आते हैं नरसे नारायन बनने के लिए तो जो अच्छी रीती पढ़ते हैं उनको फालो करो कितना रेगूलर पढ़ना चाहिए अक्सर करके दे अविमान में आकर बहुत लड़ते हैं अपनी तकदीर से रूट पढ़ते हैं इसलिए मैजारिटी माताओं की है नाम भी माताओं का बाला होता है ड्रामा में माताओं के उन्नती की भी नूद है तो बाप मीठे मीठे बच्चों को कहते हैं अपने को आत्मा समझ मामे कम याद करो आत्म अभेमानी होकर रहो शरीर ही नहीं तो दूसरे का सुनेंगे कैसे ये पक्का अभ्यास करो हम आत्मा हैं अब हमको वापिस जाना है बाप कहते हैं ये सब त्याक करो बाप को याद करो इस पर ही सारा मदार है बाप कहते हैं धन्दा आदी भल करते रहो आट घंटा धन्दा आठ घंटा आराम बाकी आठ घंटा इस गवर्मेंट की सर्विस करो ये भी तुम मेरी नहीं सारे विश्व की सेवा करते हो इसके लिए टाइम निकालो मुख्य है याद की यात्रा टाइम विश्ट नहीं करना चाहिए उस government की आठ घंटा सर्विस करते हो उससे क्या मिलता है हजार दो पाँच हजार इस government की सर्विस करने से तुम पदमा पदम पती बनते हो तो कितना दिल से सेवा करनी चाहिए आठ रत्न बने हैं तो जरूर आठ घंटा बाबा को याद करते होंगे भक्ती मार्ग में बहुत याद करते हैं टाइम गवाते हैं मिलता कुछ भी नहीं है गंगा इसनान जब तब आधी करने से बाब नहीं मिलता है जो वर्सा मिले यहाँ तो तुमको बाब से वर्सा मिलता है अच्छा मीछे मीछे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मोर्निंग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्यसार पहला स्रीमत को छोड कभी परमत पर नहीं चलना है उल्टी सुल्टी बातों में आकर पड़ाई से मुख नहीं मुड़ना है मत भेद में नहीं आना है अपनी जाच करनी है कि हम कहां गफलत तो नहीं करते हैं पड़ाई पर पूरा अटेंशन है समय व्यर्थ तो नहीं गवाते हैं आत्मा अभिमानी बने हैं, रुहानी सेवा दिल से करते हैं, वर्दान रुहानी अथोर्टी के साथ निरहंकारी बन सत्य ज्ञान का प्रत्यक्ष स्वरूप दिखाने वाले सच्चे सेवाधारी भव। जैसे वरक्ष में जब संपूर्ण फल की अथोर्टी आ जाती है, तो वरक्ष जुक जाता है, अर्थात निर्माड बनने की सेवा करता है। ऐसे रुहानी अथोर्टी वाले बच्चे जितनी बड़ी अथोर्टी उतने निर्माड और सर्व के सने ही होंगे। अल्पकाल की अथोर्टी वाले अहंकारी होते हैं, लेकिन सत्यता की अथोर्टी वाले अथोर्टी के साथ निर्हंकारी होते हैं। यही सत्य ज्ञान का प्रत्यक्ष स्वरूप है। सच्चे सेवाधारी की व्रत्ती में जितनी अथोर्टी होगी, उसकी वाली में उतना ही सने और नम्रता होगी। स्लोगन भाग्य का आधार त्याग है, बिना त्याग के भाग्य नहीं मिलता। अच्छा, ओम शांती, ओम शांती, ओम शांती। झाले में जितना है, बिना करिष्या नहीं मिलता त्याग है। झाल झाल